नमस्कार and I welcome you to world affairs. और बिल्कुल ठीक पढ़ रहे हो आप लोग यहाँ पर, रशिया का luna 25 बड़ी प्रॉब्लम में आ चुका है। रशिया का मून मिशन, इसका स्टेटस क्या है, क्या ये क्रैश कर चुका है, क्या ये अभी भी मून के आसपास है, इसके बारे में रशियन स्पेस एजेंसी को भी नहीं पता। और अभी के लिए हम यही कह सकते हैं कि एक सडन इमरजेंसी फेस कर रहा है रशिया मून पर। ना मैं यहाँ पे आपको ये बता दूं, आज से करीब 10 से लेकर 11 दिन पहले जब मैंने ये वीडियो करी थी अपलोड कि बहुत ही जल्द आप देखोगे कि रशिया वर्सेस इंडिया ये करेगा वर्ल्ड मीडिया, क्योंकि CHANDRAYAAN 3 या फिर लूना 1 मून के साउथ पोल पर पहले कौन पहुंचता है उसको लेकर रेस होगी। और फिर आपने देखा कि इस रेस को वर्ल्ड मीडिया ने एक्सटेंसिवली कवर किया है। बीबीसी से लेकर सीएनएन, वेरियस इस पे आर्टिकल्स पब्लिश हुए, रिपोर्ट्स पब्लिश हुई। लोग उत्साहित थे कि मून के सरफेस पर क्या इंडिया रशिया को बीट कर पाएगा। और इस पर्टिकुलर वीडियो में मैंने आपको बताया था उस टाइम कि देखिए हमें अभी पता नहीं कि लास्ट में होता क्या है, क्योंकि अंतरिक्ष बहुत ही एक मुश्किल जगह है, वहां पर रोवर्स लैंड कर पाना, एक्सपेरिमेंट्स कर पाना बहुत मुश्किल होता है। बहुत सी चीज़ें सही हो सकती हैं, बहुत सी चीज़ें गलत हो सकती है। तो अभी के लिए लग रहा है कि रशिया के लिए एक बड़ी प्रॉब्लम खड़ी हो चुकी है। यहाँ पर आप देख पाओगे सीएनएन का आर्टिकल है, रशिया का जो मून लैंडर है इसने इमरजेंसी सिचुएशन फेस करी है। और ये इमरजेंसी सिचुएशन है क्या, देखिए अब इसको लेकर ना अमेरिकन्स बहुत सारी स्पेकुलेशन कर रहे हैं। अभी ऑनलाइन आप देखोगे ना, अमेरिकन्स, यूक्रेन के लोग जश्न मना रहे हैं। मैं अगर आपको ट्वीट्स दिखाऊं आप देख पाओगे, कई अकाउंट्स हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देख पाओगे लिखा है कि रशिया का luna 25 जिसको लैंड करना था मून पर, ये फास्टेस्ट कंट्री का जो पावर है दिखाने वाला था, ये फेल हो चुका है क्योंकि करप्शन और चोरी रशिया में इतनी ज़्यादा होती है कि ये लोग प्रॉपरली कुछ कर नहीं पा रहे। तो अगेन देखिए, रशिया के प्रति ना आज के समय नफरत पश्चिमी देशों में बहुत ज़्यादा है। यूएस, यूरोप में लोग जश्न मनाएंगे, सेलिब्रेट करेंगे। एक्चुअली सेलिब्रेट लोगों ने करना स्टार्ट कर दिया है, इस पर जोक्स, मीम्स बना रहे हैं। बुरी तरीके से रशिया को कोट एंड कोट ट्रोल करने की कोशिश की जा रही है कि आप असफल रहे, आपने कोशिश करी मगर आप ये नहीं कर पाए। और जो इनिशियल रिपोर्ट्स है वहां पर क्लेम ये किया जा रहा है, अगेन हमें अभी रॉसकॉस्मोस की जो ऑफिशियल कंफर्मेशन है उसके बारे में बाद में पता लगेगा, मगर क्लेम ये किया जा रहा है कि जब रशिया का मून लैंडर मून की तरफ थोड़ा और बढ़ रहा था तो अचानक से जो इम्पल्स था ये 1.5 टाइम्स ज्यादा था, जिसकी वजह से एक पॉसिबिलिटी ये है कि सीधा ये हेड फर्स्ट या तो मून की तरफ गिर गया हो या फिर शायद किसी और दिशा में चला गया हो। अगर मान लो ये मून पर क्रैश अभी के लिए नहीं किया है ना, और ये एक एक्स्ट्रा ऑर्बिट लगा रहा है मून का, तो मैं कहूँगा एक पॉसिबिलिटी ये भी है कि CHANDRAYAAN 3 पहले मून के साउथ पोल पर लैंड कर जाए और उसके बाद रॉसकॉस्मोस जब अपने luna 25 को कंट्रोल कर पाएगा तब वो आराम आराम से लैंडिंग करवा पाएंगे। तो अब पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। मैं कहूँगा एक ह्यूज एडवांटेज मिल चुका है CHANDRAYAAN 3 को कि ये पहले पहुंच सकता है मून के साउथ पोल पर। और मैं यहाँ पर ये कहूँगा, ये देखकर बहुत अच्छा लगा कि इंडियंस luna 25 की असफलता सेलिब्रेट नहीं कर रहे। Now again हमें पता नहीं है कि luna 25 बिल्कुल ही क्रैश कर गया है क्या, उसके साथ हुआ क्या है, बट ये बात तो तय है कि रशिया को बड़ा झटका लगा है। और इस चीज़ को लेकर ना देखिए, इंडियंस के मन में कुछ ऐसा नहीं है कि रशिया का बुरा हो जाए। इंडियंस तो देखिए ये कह रहे हैं कि हम चाहते हैं कि दोनों ही सक्सेसफुली लैंड कर जाए मून के सरफेस पर। और इसका रीजन पता है क्या है? रीजन ये है कि चंद्रयान 2 में जब हमारी लैंडिंग में दिक्कत आ गई थी, अगेन अंतरिक्ष बहुत मुश्किल है, चंद्रयान 2 ऑलमोस्ट लैंड कर चुका था, लास्ट मोमेंट पर प्रॉब्लम आ गई, फिर ये मून पर क्रैश कर गया। उस वक्त जो हमको दर्द हुआ था ना, हमें पता है कि कितनी डिसअपॉइंटमेंट होती है, कितनी निराशा हाथ में लगती है। अब आप इमेजिन करके देखो रशियंस को क्या फील हो रहा होगा। ऑलरेडी इस कंट्री पर दुनिया भर के सैंक्शन लगे हैं, जो वॉर इनकी सरकार ने स्टार्ट करी थी सोच करके बड़ी आराम से जीत जाएंगे, इस वॉर में ये फंस चुके हैं, इस देश के कई हजारों लोग मर चुके हैं वॉर में। ऐसे टाइम में अब एक और न्यूज़ ये भी आ जाए कि ये मून की रेस में हार गए, हारे भी किससे? एक काफ़ी नए प्लेयर से, इंडिया से। क्योंकि देखो अगेन वर्ल्ड मीडिया तो यही लिखेगा, ये मेरे शब्द नहीं है, आप देखोगे इवेंचुअली वर्ल्ड मीडिया लिखेगा यही कि रशिया आज के समय इतना पीछे हो चुका है कि ये लोग इंडिया को भी मून के सरफेस पर बीट नहीं कर पाए। और अगर वैसे हम बात करें CHANDRAYAAN 3 की, कि अगर मान लो जो luna 25 के साथ हुआ है, क्या हमारे साथ हो सकता है? देखिए इसके चांसेस बहुत बहुत ज़्यादा कम है, क्योंकि यहाँ पे आप देख पाओगे इसरो ने अपडेट करी है कि सेकेंड और फाइनल डी बूस्टिंग ऑपरेशन कंप्लीट हो चुका है। और अब धीरे धीरे ना विक्रम लैंडर ये देखेगा कि लैंडिंग साइट क्या होगी, कहाँ पर इनको एक प्रॉपर एरिया मिलेगा जहां पर सेफली लैंडर लैंड कर पाए, टचडाउन हो पाए। और 23 अगस्त को, बस 3 दिन बचे हैं, 23 अगस्त को most probably Vikram lander moon के सरफेस पर लैंडिंग कर पाएगा। और फाइनली अगर हम बात करें ना साइंस के बारे में, क्योंकि अगेन देखो हम लोग अलग-अलग कंट्री से बिलोंग करते हैं, अलग-अलग ग्रुप्स हैं, काफ़ी बार प्राइड और बहुत सी चीज़ें आती है रास्ते में, बट इन दी एंड ना अगर हम एक ह्यूमन रेस की तरह सोचें और ये सोचें कि luna 25 ओवरऑल मून के बारे में हमारी जो समझ है इसको इम्प्रूव करने में कितना बड़ा रोल निभा सकता था, तो उस हिसाब से अगर जेन्युइनली ये गिर चुका है मून पर, ये क्रैश हो चुका है, ये मानवता के लिए एक बहुत ही बड़ा लॉस होगा। क्योंकि luna 25 को डिज़ाइन ऐसे किया गया था कि एक साल तक ये मून के सरफेस पर रिसर्च करने वाला था। और फाइनली अगर हम देखें तो ये एक बहुत ही बड़ा ब्लो है रशिया की रेपुटेशन पर। ये मैं ऑलरेडी देख रहा हूँ दुनिया भर में कई जर्नलिस्ट ने लिखना स्टार्ट कर दिया है कि जो भी ये हुआ है ना, I mean in the end जो खबरें आएंगी, CHANDRAYAAN 3 लैंडेड, luna 25 फेल्ड, ये बहुत कम लोगों ने एंटिसिपेट किया था। उल्टा आप अगर देखो, कई अमेरिकन पहले ये कह रहे थे कि हो सकता है कि CHANDRAYAAN 3 फिर से असफल हो जाए, रशियंस तो लैंड कर ही देंगे, मगर जो ये कंप्लीट टर्नआउट हो चुका है इसकी वजह से रशिया की जो रेपुटेशन है इसको झटका लगने वाला है। एटलीस्ट स्पेस में जो इनकी रेपुटेशन थी उसको झटका लगने वाला है। बट इंडियंस की तरफ से देखिए रशिया को यही मैसेज आएगा कि इवन दो luna 25 असफल हो गया हो, आप luna 26 लॉन्च करिएगा, हार मत मानिए, स्पेस इज डिफिकल्ट, आपने बहुत कुछ इन द पास्ट अकॉम्प्लिश किया है, फ्यूचर में भी अकॉम्प्लिश करेंगे, अभी के लिए डेफिनेटली बैड लक। और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आप सब लोग करोगे कमेंट सेक्शन में। सही आंसर मैं आपको नहीं दूंगा, जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि हाल ही में किस क्रिकेटर ने अपना निर्णय रिवर्स कर दिया है रिटायरमेंट का। उन्होंने पहले कहा था रिटायरमेंट मैं कर लूंगा वनडे फॉर्मेट से, अब ये कह रहे हैं कि वर्ल्ड कप के लिए मैं वापस आ रहा हूँ। यह है यहाँ पे आपकी options, Ben Stokes, Stuart Broad, Sachin Tendulkar या फिर M S Dhoni. Comment section में करिए उत्तर, सही आंसर मैं नहीं दूंगा, जो लोग सही आंसर करेंगे उनकी कमेंट को मैं हाथ देने की कोशिश करूंगा। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे SSC, upsc, बैंक, आप परचेज कर सकते हैं unacademy के क्वालिटी कोर्सेज। कमेंट सेक्शन में जाइए, पिन कमेंट में यहाँ पे आपको मिलेंगे लिंक। फॉर एग्जांपल लेट्स से आपको प्रिपेयर करना है upsc के एग्जाम के लिए, तो upsc के लिंक पर यहाँ पर करिए क्लिक और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे unacademy का upsc कोर्स। बट जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं, don't ever pay these prices. Simply यहाँ पर कोड डालिए PD10 and the prices will start falling and you will be able to save a lot of money. So use the code PD10 and save money. और इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening. May the gods watch over you.